विधानसभा सत्र का आज पांचवा दिन है। हमारे साथ Congress की विधायिका आराधना मिश्रा मोना मौजूद है। आज पांचवा दिन है, कई तरीके के सवाल उठाए जा रहे हैं, क्या लगता है आपको सत्र को लेकर मैम?
देखिए, सत्र में अभी लगातार अब दो दिन से चर्चा हो रही है अभिभाषण पर। आज संभवतः हम सब लोग बोलेंगे, सारे दल के नेता बोलेंगे, पर किसी भी तरह से चाहे अभिभाषण की अगर आप बात कर लें, बजट रखा गया, पूरी तरह से दिशाहीन सरकार का रवैया रहा है। बहुत सारी ऐसी उन्होंने घोषणाएं अपने मैनिफेस्टो में की थी, पर दो साल बीत गए, उन योजनाओं को, उन घोषणाओं को क्रियान्वित करने का कहीं भी कोई रोड मैप नहीं, कोई बजट उनके लिए एलोकेटेड नहीं। एक उदाहरण के तौर पे स्कूटी की बात कही थी बेटियों के लिए, आज तक उस स्कूटी का कहीं किसी बजट में प्रावधान नहीं है। इस तरह के किसानों को लेकर, नौजवानों को लेकर जो वायदे किए गए थे, पूरी तरह से सरकार बजट में असफल रही है उस पर। तो लगातार हम सरकार से सवाल पूछ रहे, पर सवाल पे जवाब सरकार देने के उसके पास जवाब है ही नहीं, तो जवाब कहाँ से देगी?
Akhilesh Yadav राहुल गांधी की न्याय यात्रा में शामिल हो रहे हैं। BJP कह रही है इस यात्रा का कुछ होने वाला ही नहीं है, ना राहुल गांधी कुछ कर पाएंगे और ना ही Akhilesh Yadav कुछ कर पाएंगे। अस्सी के अस्सी सीटों पर यूपी में कमल खिलने जा रहा है।
देखिए, उत्तर मुझे नहीं पता है कि ये भविष्यवाणी भारतीय जनता पार्टी में कहाँ से हो जाती है। या तो उनके पास कोई ऐसा तंत्र है जो उनको ये जानकारी मिल जाती है, वरना चुनाव में एक लोकतंत्र में तो जनता मत देती है ना, तो ये चुनाव होने दीजिए, जनता, ये लोकतंत्र है, जनता वोट करेगी। राहुल गांधी जी की यात्रा UTTAR Pradesh में आ रही है, हम लगातार देख रहे हैं किस तरह से पूर्वोत्तर राज्यों में राहुल जी को जन समर्थन मिल रहा है और आने वाली सोलह तारीख को चंदौली से ये यात्रा प्रवेश करेगी। मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ, आभार व्यक्त करना चाहती हूँ Akhilesh Yadav जी का कि उन्होंने इस निमंत्रण को स्वीकार किया है और कहा है कि वो इस यात्रा में शामिल होंगे। और ये UTTAR Pradesh में खास करके, देश में तो है ही है, indiagathbandhan को एक नई मजबूती देगा।
अच्छा, आपके गठबंधन के जो कुछ लोग हैं, अगर आरएलडी की हम बात करें, चर्चा चल रही है जयंत चौधरी BJP में जा सकते हैं, Akhilesh Yadav से बारह सीटें मांगी, उन्होंने सात सीटें दी। आप लोग के साथ भी यही हुआ कि Congress ने बताया गया ज़्यादा सीटें मांगी है, ग्यारह सीटों पर बातचीत चल रही है, तो क्यों लोग जा रहे हैं? जयंत चौधरी भी बताया जा रहा है किनारा कर रहे हैं।
देखिए, लगा जिस जहां तक मैं Congress पार्टी और Samajwadi Party के बीच की सीट शेयरिंग की बात करूं तो अभी तक कोई इस तरह की बात सामने नहीं आई है। और जो कुछ सीटें उन्होंने अनाउंस भी कर दी है Samajwadi Party ने, हम उस पर भी चर्चा कर रहे हैं।
जयंत चौधरी के जाने से कुछ फर्क पड़ेगा?
देखिए, वो गठबंधन का हिस्सा है। आज की तारीख में जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो आज भी जयंत चौधरी जी आरएलडी हमारे गठबंधन का हिस्सा है और मुझे विश्वास है गठबंधन को मजबूत करने के लिए वो हमारे साथ रहेंगे और इसके सकारात्मक रिजल्ट्स आएंगे।
आपको लगता है BJP तोड़ रही है आपकी गठबंधन?
BJP ने तो हर तरह साम दाम दंड भेद, बिहार उसके सामने सबसे बड़ा प्रमाण है। बिहार देख लीजिए, वेस्ट बंगाल देख लीजिए, महाराष्ट्र में देख लीजिए, हर तरह तो कोशिश की उन्होंने। आज अभी जो कर्नाटक में हमारी सरकार मार्च कर रही है दिल्ली के लिए, ताकि वो क्या मांग रहे हैं, जो केंद्र सरकार का अंश प्रदेश सरकारों को जाता है उसकी मांग कर रहे हैं। तो ये हर तरह से सरकार, भारतीय जनता पार्टी दबाव बनाने की राजनीति में, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स तो इनकी बी टीम है, तो वो जहां जिस तरह भी जिस चीज से भी प्रभाव डाल सकते हैं वो डालेंगे।
11 फरवरी को Ayodhya आप जा रही हैं, क्या कहना चाहेंगी?
माननीय अध्यक्ष विधानसभा ने इस बात को कल सदन में रखा है, अब इस पे चर्चा हम करेंगे।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
धन्यवाद।
हमारे साथ Congress विधायिका आराधना मिश्रा मोना मौजूद थी। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट पंकज निगम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.